नमस्कार मित्रों, मैं सूर सिंह सोलंकी आपका स्वागत करता हूँ। दोस्तों, दिव्यांग अधिकार कानून, दिव्यांग विधेयक, जो नया दिव्यांग विधेयक है दो हज़ार सोलह, उसमें दिव्यांग व्यक्तियों के लिए सांस्कृतिक एवं मनोरंजन कार्यक्रमों में भागीदारी सुनिश्चित करने के लिए क्या क्या प्रावधान किए गए हैं वो हम जानेंगे डॉक्टर भूषण पुनानी से। नमस्कार सर।
नमस्ते। बहुत खुशी है कि हम लोग इस विधेयक के बारे में काफ़ी विस्तार से बातचीत कर रहे हैं और मैं समझता हूं कि लगभग ये पहला ऐसा विधेयक इसमें जीवन की हर एक बारीकियों को, हर एक पहलू को उसमें स्थान दिया गया है। जो मनोरंजन के कार्यक्रम है अथवा जो सांस्कृतिक कार्यक्रम है, जो आर्ट और Culture है, वो भी दिव्यांग व्यक्तियों को प्राप्त हों, उन सभी में दिव्यांग व्यक्तियों की भागीदारी सुनिश्चित हो सके, इसके लिए भी विकलांगता अधिकार विधेयक दो हज़ार सोलह में एक पूरा सेक्शन नंबर उनतीस को शामिल किया गया है और उसके अनुसार कि जो भी दिव्यांग व्यक्ति स्वयं आर्टिस्ट है अथवा लेखक है तो उसको प्रोत्साहन देने के लिए उसके लिए सभी सुविधाएं देना, उसको सहयोग देना और उसके लिए खर्च देना, उसको स्पॉन्सर करना अनिवार्य है, ताकि दिव्यांग व्यक्ति भी किसी भी और व्यक्ति की तरह आर्ट, Culture और जो उसकी ऐसी खूबियां हैं उसको आगे बढ़ा सके, जीवन में सफलता हासिल कर सके। इसके लिए <clears throat> विधेयक में व्यवस्था की गई है। और विशेष बात कि देश में अथवा प्रत्येक राज्य में ऐसे म्यूजियम बनाए जाएं, ऐसे संग्रहालय बनाए जाएं कि जहां पर दिव्यांगता के इतिहास को प्रकाशित किया जाए, उसके इतिहास को वर्णन से बताया जाए। ये बहुत ही प्रेरणादायक एक मुसद्दा है कि ऐसे म्यूजियम जहां लोग जाकर देख सकें कि हमारे देश में दिव्यांगता कार्यक्रम में किस तरह से विकास हुआ, क्या क्या कठिनाई आई और क्या क्या आज तक उन्होंने सफलता हासिल की है, इस सब को वहाँ प्रदर्शित किया जा सकता है। और सबसे बड़ी बात जो मैं जिसकी बहुत सराहना करता हूँ, जो भी आर्ट और Culture है उसको, उसके हर एक पहलू को ध्यान में रखकर उसको दिव्यांग व्यक्ति के लिए सुगम्य बनाना, एक्सेसिबल बनाना अनिवार्य है। उसके लिए टेक्नोलॉजी की आवश्यकता हो अथवा दूसरे कुछ प्रावधान करने पड़े, लेकिन ये सुनिश्चित सुनिश्चित करना अनिवार्य है कि आर्ट और कल्चर की जो भी एक्टिविटीज़ हैं, कार्यक्रम हैं, वो सभी सुगम्य बने और दिव्यांग व्यक्ति उन सभी सुविधाओं को हासिल कर सके, प्राप्त कर सके, इसका प्रावधान किया गया है। इसके बाद विशेष रूप से उल्लेख किया गया है, वो भले स्काउटिंग की एक्टिविटीज़ हो, डांस हो, आर्ट क्लासेस हो, अथवा कैंप लगाने की एक्टिविटीज़ हो, अथवा एडवेंचर हो, ट्रैकिंग हो, हिल क्लाइंबिंग हो, रॉक क्लाइंबिंग हो, इन सभी एक्टिविटीज़ जो सामान्य व्यक्ति भी करते हैं, उन सभी कार्यक्रमों में दिव्यांग व्यक्तियों को जोड़ना, उनके लिए सुविधाएं बनाना अनिवार्य है। हमारा विधेयक ये कहता है इन सब प्रकार की एक्टिविटीज़ में, कार्यक्रमों में दिव्यांग व्यक्ति को जोड़ना आवश्यक है। उसके लिए सरकार को सभी प्रयत्न करना अनिवार्य है। और सबसे बड़ी बात कि जो हमारे अभी आर्ट और कल्चर के जो कार्यक्रम चल रहे हैं, जो प्रशिक्षण दिया जा रहा है, ग्रेजुएट लेवल का कोर्स है, पोस्ट ग्रेजुएट है, डिप्लोमा है, सर्टिफिकेट है, वो डांसिंग हो अथवा डायरेक्शन हो अथवा पेंटिंग हो, आर्ट हो, कल्चर हो, इन सभी जो कोर्सेज हैं उसको उसमें सुधारा करना पड़ेगा, उसको फिर से बनाना पड़ेगा ताकि वो सभी कोर्सेज दिव्यांग व्यक्तियों की आवश्यकताओं के अनुरूप बन सकें। इस कानून ने बहुत ही एक विशेष प्रावधान किया गया है कि इन सभी कार्यक्रमों को दिव्यांग व्यक्तियों तक पहुंच सके, उसके लिए उनको रीडिज़ाइन करना पड़ेगा, उसको पुनर्विचार करके फिर से बनाना पड़ेगा। जैसे मैंने पहले बताया कि आर्ट और कल्चर में दिव्यांग व्यक्तियों को उनको सुविधाएं प्रदान करने के लिए उनके लिए जो भी तकनीकी आवश्यकता है, टेक्नोलॉजी है, उसके लिए जो भी साधन सहाय हैं अथवा जो भी इक्विपमेंट है, उन सभी को भी डेवलप करना पड़ेगा ताकि ये सभी व्यक्ति रिक्रिएशन, मनोरंजन में किसी भी और व्यक्ति की तरह भागीदारी ले सकें। और इसका श्रेय ये है कि हम हमको आर्ट और कल्चर को भी दिव्यांग व्यक्तियों के लिए एक आसान तरीके से मिल सके, इसके लिए सब प्रावधान करना पड़ेगा। हम लोग इंक्लूसिव डेवलपमेंट की ओर जा रहे हैं। और एक विशेष बात का उल्लेख किया गया है कि जो हमारे बधिर व्यक्ति हैं, दोस्त हैं, उनको टेलीविज़न, टीवी के प्रोग्राम की वो उसको प्राप्त कर सकें, उसको समझ सकें। इसके लिए या तो सबटाइटल देने पड़ेंगे अथवा भाषा के जो इंटरप्रेटर हैं, जो सांकेतिक भाषा से न्यूज़ का वर्णन करते हैं, उसकी सेवाएं देना अनिवार्य है। इसका भावार्थ ये होता है कि जो भी न्यूज़ चैनल हैं उन सभी चैनल्स को अपने न्यूज़ रीडिंग के साथ साथ साइन लैंग्वेज इंटरप्रेटर को भी, ताकि बधिर व्यक्ति उस न्यूज़ को प्राप्त कर सकें, समझ सकें, इसका प्रावधान करना अनिवार्य है। मैं मानता हूँ कि नई सदी में दिव्यांग व्यक्तियों को मनोरंजन, सांस्कृतिक कार्यक्रम से जोड़ने का ये जो नया अभिगम है, नया विचार है, नया जो वैधानिक विचार है, वो काबिले तारीफ है। अब प्रश्न ये उठता है कि हम उसको दिव्यांग व्यक्ति तक कैसे पहुंचाएंगे, जानकारी कैसे देंगे। मेरी आप सबसे गुजारिश है कि इस सेक्शन उनतीस को समझकर जो भी करना इस विधेयक का मैंडेट है, निर्देश है, उसको अमल में लाने के लिए आप प्रयास करेंगे तो हमारे देश के लाखों करोड़ों दिव्यांग व्यक्ति समाज की मुख्य धारा के साथ प्रभावित रूप से शामिल हो सकेंगे। ये मेरी संकल्पना है। जय हिंद।
शुक्रिया सर। हम भी चाहेंगे कि दिव्यांग व्यक्ति समाज के मुख्य धारा से जुड़े। दोस्तों, इस एपिसोड में हमने जाना कि इस कानून के तहत दिव्यांग व्यक्ति को उनकी कला प्रदर्शित करने के लिए सभी सुविधा देना, उनके लिए कुछ खर्च देना या तो स्पॉन्सर देना वैधानिक रूप से आवश्यक या तो अनिवार्य है। न्यूज़ चैनल को बधिर व्यक्तियों के लिए सबटाइटल देना आवश्यक है। और ऐसी बहुत सारी जानकारी प्राप्त करने के लिए देश के हर दिव्यांग व्यक्ति को या पर्सन विद डिसेबिलिटी वाले व्यक्ति को इस चैनल से जोड़े और ज़्यादा से ज़्यादा अवेयरनेस या जागरूकता फैलाने में हमारी मदद करें। इस लिंक को शेयर करके, इस चैनल की माहिती देके उनको माहितगार करें इस चैनल से। और अगर इसको आपने यूट्यूब में सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी करें। नीचे एक सब्सक्राइब बटन है, उस पर क्लिक करें, बाजू में एक बेल बटन है, उसको दबाएं ताकि आपको इस पे नए आने वाले वीडियोस की जानकारी की इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks a lot, thanks for watching, keep sharing. जय हिंद।